ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Laddu Gopal के भक्त में। magh maas के शुक्ल पक्ष का प्रदोष व्रत कब रखा जाएगा, इसका शुभ मुहूर्त क्या है, प्रदोष काल कब से कब तक रहेगा और साथ ही इस दिन भगवान शिव और उनके परिवार की पूजा किस प्रकार से की जाती है, चलिए जानते हैं। त्रयोदशी तिथि के दिन भगवान शिव और उनके परिवार की पूजा दो काल में की जाती है, पहला सूर्य काल और दूसरा प्रदोष काल। सूर्य काल में सूर्योदय से पूर्व उठ स्नान आदि करने के बाद अपने गुरु का ध्यान कर कर आप चाहें तो एक चौकी की स्थापना भी कर सकते हैं। एक लोटा जल अवश्य से लें और इसके बाद एक घी का दीपक जलाएं। उसके बाद तीन बार ओम गण गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव और उनके पूरे परिवार को नमस्कार करें। व्रत की कथा पढ़ें, आरती गाएं और क्षमा याचना भी करें। आप चाहें तो भगवान शिव को पुष्पों की माला अर्पित कर सकते हैं और भोग स्वरूप कुछ फल आदि भी रख सकते हैं। इसके बाद जो है यदि संभव हो तो पास के शिवालय में जाकर आप भगवान शिव का जल से अभिषेक कर सकते हैं। यदि उपलब्ध हो जाए तो बेल पत्र, शमी के पत्र आदि भी भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। इस दिन हरी मूंग की दाल का दान करना सर्वोत्तम माना जाता है। अब जानते हैं कि प्रदोष काल के समय पूजा किस प्रकार से की जाती है। तो प्रदोष काल के समय भी आप एक घी का दीपक जलाएं और यदि आप सूर्य काल की पूजा कर चुके हैं तो ऐसे में आप केवल ओम नमः शिवाय, जो भगवान शिव का पंचाक्षर मंत्र है, इसका कम से कम एक माला जप तो अवश्य से करें। यदि आप किसी भी कारणवश सूर्य काल की पूजा नहीं कर पाए हैं तो ऐसे में आप प्रदोष काल के समय पूरी पूजा विधि कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का दोष नहीं लगेगा, क्योंकि प्रदोष व्रत के दिन प्रदोष काल में की गई पूजा ही सर्वोत्तम मानी जाती है। तो इस समय में तो पूजा अवश्य से करें। चलिए अब जानते हैं कि magh maas के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि कब से कब तक है। तो यह तिथि आरंभ हो रही है तेरह फरवरी की शाम छः बजकर बयालीस मिनट से और इसका समापन होगा चौदह फरवरी रात्रि आठ बजकर अट्ठाईस मिनट पर। उदय काल के नियमानुसार प्रदोष व्रत चौदह फरवरी 2022 को ही पड़ेगा। इस दिन सूर्य उदय का समय रहेगा सात बजकर एक मिनट पर और प्रदोष काल का जो समय है वह रहेगा शाम छः बजकर दस मिनट से आठ बजकर अट्ठाईस मिनट तक। तो इस समय पूजा अवश्य रूप से करें, क्योंकि इस बार सोमवार को ही प्रदोष व्रत है, इसलिए इसका नाम सोम प्रदोष व्रत है। इस दिन चंद्रमा की भी पूजा अवश्य से करें। तो बोलो शिव शंकर भगवान की जय।